तो जैसे कि आपने thumbnail पर देख लिया होगा कि आज का वीडियो होने वाला है कि आप अपने website के speed कैसे बढ़ा सकते हो तो बहुत बार क्या होता है आपके website में जो भी image आप रखे हो उसका size बढ़ा होता है उसका size बढ़ा होने के कारण वो page load होने को time लगता है तो आप उस image को क कैसे compress कर सकते हो तो सिंपल से स्टेप्स है आपको Google पर जाना और सबसे पहला और सच कर लेना है compress jpg png जैसा कि आप अगर वह jpg image तो jpg select करोगे png format में तो png format select करोगे मैं jpg select कर लेना और सच करने का सबसे पहला website जो आ जाता है इस पर आपको क्लिक कर लेना है इसका लिंक म में आपको description दे दूंगा सबसे best website है और यहां पर आपको अलग-अलग options मिल जाएंगे jpg png तो आपको जो भी compress करना है जो भी format में आपका फाइल होगा compress कर सकते हो तो आपको सबसे पहला करना क्या है upload image पर क्लिक कर लेना upload image पर क्लिक करते हैं आपको जो image आप जिदर सेख क कि इतना compress हुआ यह image तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यह 90% यह image compressed हो चुका है तो इसको बस simply आप download कर लेजिए और उसको आप अपना नाम देजिए compressed और फिर अपने website के images को change कर देजिए तो इससे क्या होगा आपके website पे चो image 10mb का वह बहुत कम हो चुका है मतलब 90% माइन कितना 1.10mb का फाइल हो चुका है सिद्धा 90% माइनिस तो पह तो क्या होगा वह image फटाक से लोड़ जाएगा तो यह benefit है image compressed करने का और आपके SEO में रांकिंग बढ़ने का website लोड़ जल्दी होगा तो जल्दी रांकिंग बढ़ेगा इस image के कारण हो सकते था आपका website लोड़ भी है तो इस वीडियो में इतना ही thank you so much for watching this video अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करें नहीं पसंद आया तो dislike करें और comment भी कर दीजे कि आपको वीडियो कैसा लागा खराब लगा तो क्यों और instagram पर follow कर लिजिए channel को subscribe कर लिजिए और bell icon भी प्रेस कर लिजिए so thank you so much for watching this video once again bye bye